नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं sohan Sharma kitchen king, मैं हूं सोहन शर्मा और आज मैं आपके साथ शेयर करूंगा mooli ka paratha. सर्दी का मौसम हो और गर्मा गर्म mooli ka paratha हो, क्या बात है। ऐसा ही पराठा आज हम बनाएंगे। वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखना। देखिए एकदम गर्मा गर्म बिल्कुल अंदर तक मसाला भरा हुआ और इसकी एक खास ट्रिक बताऊंगा मैं आपको, बिना फटे टूटे बनेगा आपसे और बहुत ही बढ़िया तरीके से बनेगा। तो वीडियो को शुरू से लेके एंड तक प्लीज़ पूरा ज़रूर देखिए, आपको बहुत ही आसानी होगी पराठा बनाने में। सबसे पहले एक मैंने बोल लिया, उसके अंदर मैं एक कप गेहूं का आटा डाल रहा हूं। गेहूं का आटा लिया एक कप, इसके अंदर मैं चौथाई छोटी चम्मच नमक डाल रहा हूं, आप स्वाद अनुसार डालिए। और चौथाई छोटी चम्मच से भी आधी उससे कम हल्दी पाउडर, थोड़ा सा दो तीन चुटकी, और ये चौथाई छोटी चम्मच अजवाइन डाल रहा हूँ। आप चाहे तो ले सकते हैं, लेकिन पराठे के अंदर मूली के साथ इसका बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है। और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको रोटी के आटे से हल्का सा नरम लगाना है आपको। जो हम चपाती बनाते हैं ना, उससे थोड़ा सा नरम लगाना है आपको इस तरीके से। और हल्दी पाउडर मैंने इसलिए डाला कि इससे पराठे का जो कलर है ना, वो बहुत ही शानदार आता है। और ढाबा वगैरह में पराठा ऐसे ही बनता है, हल्दी डली हुई होती है उसके आटे के अंदर, ताकि उसका कलर बहुत अच्छा आए। इस तरीके से आपको थोड़ा-थोड़ा पानी लेते हुए आपको इस आटे को अच्छी तरीके से लगा लेना है, इसका डू तैयार कर लेना है। करीब आधा कप पानी यूज हुआ है एक कप गेहूं के आटे के अंदर, और ये हल्का सा नरम है। इसको हम पाँच दस मिनट रेस्ट देते थे, पाँच मिनट ही रेस्ट दे देते, जल्दी हो तो कोई दिक्कत नहीं है, पाँच मिनट रेस्ट दे देते हैं हम। उसके बाद हम मूली का मसाला बना लेते हैं। ये मैंने एक मूली ली है जिसका वजन है चार सौ ग्राम करीब। इसका छिलका हटा लेना है पिलर की मदद से आपको, इस तरीके से ऊपर का छिलका आपको इसका अच्छी तरीके से हटा लेना है। बहुत सारे दोस्तों ने मुझसे कहा कि हम मूली के पराठे तो बनाते हैं लेकिन बनते नहीं है, गीले होके फट जाते हैं। तो आज इसी के लिए मैं ये पराठे की रेसिपी बना रहा हूँ। मूली को छील लिया है, देखिए आपको कद्दूकस करना है इस तरीके से। मूली को कद्दूकस करना है, बड़े वाले कद्दूकस से, छोटे वाले से नहीं। इस तरीके से देखिए मैंने पूरी मूली को कद्दूकस कर लिया है। अब आपको जो काम करना है ना, वो बहुत ही खास काम है। अब मैंने मूली को कसी हुई को एक फ्राई पैन के अंदर डालिया, उसके अंदर आधा चम्मच नमक डाल रहा हूँ और मैंने गैस जलाया है फुल आंच पे, उस पर मैंने मूली को चढ़ा दिया। आपको इसको निवाया करना है एक डेढ़ मिनट करीब, इस तरीके से आपको इसको निवाया कर लेना फुल आंच गैस पे चलाते हुए। मैंने निवाया कर लिया है, एक डेढ़ मिनट चलाते हुए इसको देखिए एकदम निवाई हो गई है ये। अब एक मिनट करीब रखने के बाद हम एक मिनट रख दिया था निवाया करके। इससे क्या होगा देखिए, इस तरीके से पानी निकलेगा इसका, मूली का पानी पूरी तरीके से इस तरीके से आपको निचोड़ कर निकाल देना है आपको। बहुत ही अच्छी तरीके से इस तरीके से अगर हम निवाया करके रखते हैं ना एक डेढ़ मिनट, तो पूरी तरीके से मूली का पानी है जो रिलीज हो जाता है। इस तरीके से देखिए कितना सारा पानी इसका मूली का रिलीज हो गया। अब हमें पराठा बनाने में कोई दिक्कत नहीं होगी। ये है सबसे खास ट्रिक इसकी। इसका पानी पूरा मैंने हटा दिया है। अब मैं इसके अंदर चौथाई छोटी चम्मच नमक डाल रहा हूँ, आप स्वाद अनुसार डालिए। वो जो नमक हमने पहले डाला था ना, वो पानी के अंदर निकल चुका है। और आधा छोटी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डाल रहा हूँ और इसी के साथ मैं वन फोर्थ छोटी चम्मच, चौथाई छोटी चम्मच काला नमक पाउडर डाला है। और ये दो तीन चुटकी मैं इसके अंदर गरम मसाला पाउडर डाल रहा हूँ, ज़्यादा नहीं डालना, नहीं तो मूली का टेस्ट खत्म हो जाएगा। और ये अदरक एक छोटी चम्मच बिल्कुल बारीक कटी हुई डाली है मैंने, और ये एक बड़ी चम्मच बिल्कुल बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डाली है मैंने, और एक बड़ी चम्मच करीब बिल्कुल बारीक कटा हुआ हरा धनिया अच्छे से वॉश करके डालना है आपको, मैंने डाल दिए। अब इस मसाले को बहुत ही अच्छी तरीके से आपको मिला लेना है। मसाला आपको तभी डालना है जब आपको परांठे बनाने हैं, इस चीज़ का आप ज़रूर ध्यान रखिए। ये मसाले तभी डालने हैं जब आप परांठे बनाओ, नहीं तो बना के रख दें तो फिर ये थोड़ा लूज हो जाएगा। मसाला डाल के रख देंगे। मैंने गैस जलाया मीडियम आंच, उसमें मैंने तवा चढ़ा दिया पराठा बनाने के लिए। अब हम पराठा बेल लेते हैं। सूखा आटा की जरूरत पड़ेगी हमें। और ये जो आटा था पाँच दस मिनट इसे रेस्ट दे दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ा सा घी या तेल डाल के इसको इस तरीके से थोड़ा मसल लीजिए ताकि ये स्मूथ हो जाए। ये देखिए इस तरीके से मैंने आटे को अच्छे से मसल लिया है। अब हम पराठा बना लेते हैं। इस पराठे के अंदर आपको बिल्कुल मूली का टेस्ट आएगा। और अब इसको लास्ट में मैं आधा छोटी चम्मच नींबू का जूस डाल रहा हूँ खटाई के लिए। अमचूर वगैरह नहीं डालना है आपको, खटाई के लिए थोड़ा सा नींबू का जूस डालना है उसी टाइम जिस टाइम आप पराठा बना रहे हो, मसाला डाल रहे हो। तो आपका अगर ये मसाला बाई चांस थोड़ा लूज हो जाए पराठा बनाते बनाते, तो आप इसके अंदर थोड़ा सा सूखा आटा डाल लीजिए, कोई दिक्कत नहीं होगी। देखिए मैंने रोटी के रोटी से थोड़ा बड़ा पेड़ा लिया है आटे का, इस पर सूखा आटा लगाया मैंने। और अब मैं इसको बेलन की मदद से थोड़ा सा बेल लूँगा। देखिए इतना सा आधा रोटी के हिसाब से मैं इसको इस तरीके से बेल लिया है, थोड़ा सा ही बेला है, ज़्यादा नहीं बेला है। अब मैं इसके अंदर अच्छे से मसाला भरूंगा। अच्छे से मसाले भरने आपको, बाज़ार जैसे जो आप बाज़ार में खाते हैं ना, खूब अच्छी तरीके से मसाला भरो। इस तरीके से आपको जॉइंट लगाना है इसका, इस तरीके से देखिए, इस तरीके से ऊपर जो ये आटा बचा है ना थोड़ा सा, इसको हटा देना है, नहीं तो क्या होगा परांठे के बीच में आटा आटा सा आपको लगेगा। ये देखिए सूखा आटा फिर से लगाया मैंने, अच्छे से सूखा आटा लगाया, इसको फिर बेल लेना है आप। अब आपको बेलने में आप बिल्कुल आसानी से इसको पतला भी बेल सकते हैं और मोटा भी बेल सकते हैं, लेकिन मैं इसको नॉर्मल पराठे साइज में बेल रहा हूँ।
कोई परेशानी नहीं होगी।
थोड़ा सा सूखा आटा फिर से लगाया मैंने, पलट लिया और इसको आपको इस तरीके से बहुत ही अच्छी तरीके से आपको इसे बेल लेना है। देखिए मैंने पराठे को बहुत अच्छी तरीके से बेल लिया है। इसी तरीके से आपको सारे पराठे बेल लेने हैं। अब तवा गर्म है, उस पर हम पराठा डाल देते हैं। गैस को हाई मीडियम आंच पे रखना है। इसको एक डेढ़ मिनट इस तरीके इस तरफ सिकने देंगे। एक डेढ़ मिनट बाद मैं इसको पलट देता हूँ, फिर इसको एक डेढ़ मिनट इधर सिकने देंगे।
और एक डेढ़ मिनट बाद मैं आधा चम्मच देसी घी लगा रहा हूँ। घी में ही ज़्यादा टेस्ट अच्छा आता है, आप चाहे तो तेल से बना सकते हैं। और फिर पलट के इसको बहुत ही अच्छी तरीके से आपको इस तरीके से एक तरफ से सेकना है पहले, फिर इधर भी आपको आधा छोटी चम्मच घी या तेल कुछ भी आप लगा के सेक सकते हैं। फिर मैं इधर देखिए आधा छोटी चम्मच घी या तेल लगा रहा हूँ। आपको गैस को धीमी मीडियम आंच पे रखना है। अब इस तरफ से आपको सेक लेना है। इसी तरीके से आपको पलट पलट के इसे अच्छी तरीके से क्रिस्पी कर लेना। आप लंच में, डिनर में, ब्रेकफास्ट में जब इच्छा करे तब आप बनाकर खाइए इसे। इसी तरीके से सारे पराठे बनाकर रख लेने आपको। मैंने सारे पराठे इसी तरीके से पलट पलट के बना लिए हैं और बहुत ही शानदार पराठे बनते हैं। सर्दी के मौसम में तो बहुत ही टेस्टी लगते हैं। देखिए कितना शानदार लग रहा है ये पराठा। तो इसी तरह आप सारे पराठे बनाकर तैयार कर लीजिए। और देखिए मैंने सारे पराठे बनाकर रख लिए। आप इसे हरी चटनी के साथ खाइए, टमाटो सॉस के साथ खाइए, दही के साथ खाइए, अचार के साथ खाइए, खट्टे मीठे अचार के साथ खाइए। चार पांच पराठे, चार पराठे बने हैं करीब एक चार सौ ग्राम मूली के अंदर। अब मैं आपको बता रहा हूँ इस पराठे को देखिए बिल्कुल एकदम अंदर से फूला फूला बना है ये। और ये इस तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ कि मसाला कहाँ तक आपको देखो, जहाँ भी देखो आप पूरी तरीके से मसाला इसके अंदर भरा हुआ है। तो इस तरीके से बनाइए। आप चाहे तो इसके ऊपर इस तरीके से बटर लगा कर खाइए, बहुत ही शानदार लगेगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। बनाते रहिए, खाते रहिए, बताते रहिए। मिलता हूँ फिर मैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार। आप सभी को मेरी तरफ से प्यार भरा।